हेलो तो व्यूअर्स, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सब अच्छे से होंगे और मैं भी बिल्कुल अच्छे से हूं। तो चलिए आज की वीडियो कर लेते हैं स्टार्ट। और आज की जो वीडियो है बहुत ही यूजफुल होने वाली है, बहुत ही प्यारी होने वाली है। तो जो लोग चैनल पे आ चुके हैं उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखिए, क्योंकि जैसे आप देख पा रहे हैं कि मैंने ले ली है हैंकी, और हैंकी से आज हम बना करके रेडी करेंगे छोटे बच्चे से लेकर के 6 महीने तक के बच्चे के शूज़ और Socks आप बना करके रेडी कर सकते हैं सिर्फ और सिर्फ एक हैंकी से। वो कैसे बनाएंगे वो मैं आज आपको बता रही हूँ। तो देखिए सबसे पहले क्या कर लेना है कि हमें ले लेनी है एक हैंकी, और हैंकी को दो पार्ट में हमें डिवाइड करना है, यानी दो पार्ट उसके कर लेने हैं बराबर बराबर के। और जिन लोगों को खुद पे बिल्कुल भी कॉन्फिडेंस नहीं है या फिर जो ट्रायल करना चाहते हैं हैंकी से पहले, वो
वो लोग किसी भी न्यूज़पेपर से कटिंग करके देख सकते हैं और प्रॉपर जैसे उनकी कटिंग बन जाए तो आप हैंकी से इस टाइप से कटिंग कर सकते हैं। और हाँ, ज़रूरी नहीं है कि हैंकी से ही आप बनाएं, किसी भी कपड़े से आप इनको बना करके रेडी कर सकते हैं। लेकिन मैं यहाँ पे हैंकी से बना रही हूँ। जैसे कि आप सब जानते हैं हैंकी का जो कपड़ा होता है बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही मुलायम होता है, जो कि बच्चे की स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। जैसे हम छोटे बच्चे जो रहते हैं न्यू बॉर्न baby से लेकर के 6 महीने के बच्चे का ये बनाना आपको बता रहे हैं। तो देखिए सबसे पहले क्या करना है, दो पार्ट इसके किए, एक पार्ट को हमने डबल फोल्ड किया है। डबल फोल्ड करने के बाद में नीचे से लेकर के 2.5 इंच पे ये निशान लगाया। उसके बाद में देखिए 3 इंच पे यहाँ पे निशान लगा लेंगे। निशान लगाते टाइम हमें ध्यान रखना है कि नीचे वाला जो पार्ट है वो हम खुला रखेंगे, और जहाँ पे निशान लगा रहे हैं वो हम जो इसमें सिलाई हो रखी है हैंकी में वो वाला पार्ट लेंगे, और नीचे वाला हमारा ओपन जो पार्ट है वो कटिंग वाला है। तो ये देखिए यहाँ पे ये गोल सा राउंड यहाँ पे मिलेगा आपको, इसको हम कटिंग करेंगे। ये देखिए बिल्कुल इस टाइप से इसको थोड़ा डार्क करके मैंने आपको दिखा दिया है। ये आपको यहाँ पे कटिंग कर लेना है। और यहाँ पे जो पीछे वाली साइड है, बंद वाली जो पार्ट वाली साइड है, इस पे हम 1 इंच से लेकर के आधे इंच का ये मार्जिन देते हुए यहाँ पे भी गोलाई में आप कटिंग करेंगे।
आपको मैं दिखा देती हूँ मैंने कितना लिया है। ये देखिए लगभग 1 इंच के करीब ये
पूरा ही है। तो हमने यहाँ से इसको गोल कटिंग के लिए ले लिया है। ऊपर वाला पार्ट है इसकी भी हम कटिंग करेंगे और नीचे से भी थोड़ा सा गोलाई में राउंड शेप कर देंगे। ध्यान ये रखना है ऊपर वाला जो पार्ट है उसके अपोजिट कॉर्नर में हमें साइड वाले में नीचे के पार्ट का कटिंग करना है। ये देखिए ऊपर का पार्ट हो गया हमारा, अभी हम नीचे वाले पार्ट में भी कटिंग करेंगे। और आप देखेंगे कि रेडीमेड से भी ज़्यादा अच्छे बन करके आपके रेडी होने वाले हैं, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट ये रेडी हो जाएंगे।
और जो लोग चैनल पर नए आए हैं उनको बता देती हूँ कि इससे भी अच्छी अच्छी वीडियोज या फिर इस टाइप की वीडियोज आपको चैनल पे मिलती रहती हैं, क्योंकि हम यहाँ पे लेकर के आते रहते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट वाली वीडियोज या फिर जो कम से कम में हम बना सकें वो वाली वीडियोज हम लाते रहते हैं। तो देखिए इस टाइप की ये शेप आपको मिलेगी। उसके बाद देखिए दूसरे कपड़े की भी हम कटिंग कर लेंगे। वही वाला ध्यान हमें इसमें भी लेना है कि जो सिलाई की हुई है ना हैंकी की, वो कॉर्नर वाला पार्ट हम ऊपर की साइड में लेंगे और ये कटिंग वाला नीचे की तरफ लेंगे और सेम बराबर इसको भी कटिंग कर लेंगे। और इसको जो सिलाई करने का पार्ट है वो मैंने मशीन से आपको बताया है। अगर आपके पास किसी भी रीजन से मशीन नहीं है तो आप इसको हाथ से भी बना करके रेडी कर सकते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा इसमें कोई डिफ़िकल्टी नहीं आने वाली है। तो आप हाथ से भी इसको ईजी तरीके से बना सकते हैं। ये देखिए हमने कटिंग कर दिया है दोनों पार्ट को। इसके बाद में हम सिलाई करेंगे इसकी।
उल्टा हम रखेंगे इस कपड़े को। अभी हमें इसके अंदर डालने के लिए, जैसे बच्चे को पहनना है वो कंफर्टेबल रहे, इसके लिए मैंने रबड़ लिया है यहाँ पे, आप कोई भी रबड़ ले सकते हैं। ये देखिए मास्क जैसे पहले पिछले दिनों हमें बहुत यूज किए थे, तो अगर आपके पास भी कोई पड़ा है तो आप उससे ये रबड़ निकाल सकते हैं, वरना आप कोई भी पतले वाला दूसरा रबड़ ले सकते हैं। और जिनके पास रबड़ नहीं है उन्हें भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, कोई भी उनकी डोरी बांट करके भी आप इसको काम में एक बार के लिए ले सकते हैं। तो ये देखिए अभी क्या करना है, ऊपर वाला जो पार्ट है इसे हम सिलाई कर देंगे बिल्कुल थोड़ा थोड़ा, कि जितना हमारा रबड़ आ सके इतना सा मार्जिन हमें इसमें रखना है। और ये देखिए एक पैर की सिलाई लेते हुए हम दोनों को सिलाई कर लेंगे। और सिलाई करने के बाद में साइड वाली सिलाई हम करेंगे, उससे पहले इसके अंदर हम रबड़ डालेंगे। जैसे मैंने बताया कि रबड़ आप दूसरा भी ले सकते हैं, और नहीं है तो आप डोरी भी इसके अंदर डाल सकते हैं, लेकिन डोरी को फिर बांधने का वो दिक्कत तो आपको करनी पड़ेगी, फिर हो गई। ये देखिए पतले वाला रबड़ डालने के लिए मैंने यहाँ पे सुई से डालना है, तो इसलिए धागे को मैंने इसमें गांठ लगा करके अच्छे से ले लिया है। और अभी उल्टी सुई को हम इसके अंदर डालेंगे तो ये इजी तरीके से फिल हो जाएगा इसके अंदर। और ये देखिए अब इन दोनों को आप गांठ मार के भी सही कर सकते हैं, या फिर आप दोनों साइड से आप इस ताकि वो बाद में निकले नहीं।
रबड़ को पक्का कर दीजिए।
ये देखिए एक साइड हमारा हो गया है, अभी दूसरी साइड भी हम कर लेते हैं ऐसे ही। तो अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखिए, क्योंकि वीडियो बहुत ही यूजफुल है और बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। जिनके घर में छोटे बच्चे हैं उनको तो इस टाइप की चीज़ों की ज़रूरत पड़ती ही रहती है। और अगर आप इस टाइप से बना करके रेडी करते हैं किसी सोल से या फिर किसी स्टॉल से, तो आप देखेंगे कि यूज एंड थ्रो के लिए भी आप बना करके रेडी कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं कि आप धोए, बहुत सारे आपके बनकर रेडी हो जाएंगे। जैसे आपने देखा कि एक हैंकी से दो पार्ट इसके बन करके रेडी हो गए, वो भी छोटी वाली 10 बाई 10 की जो हैंकी थी उससे। अभी देखिए राउंड शेप में करते हुए इसको हम सिलाई कर लेंगे। ये देखिए, और फिर क्या था, फिर देखिए इसको पलट करके मैं आपको दिखा देती हूँ, क्योंकि हमारे जो Shoes थे वो बन करके रेडी हो गए हैं। और देखिए कितना इजी होता है, कई बार हम ऐसे सोच लेते हैं पता नहीं कैसे बनेगा क्या होगा, लेकिन अगर इजी तरीके से हमें कोई बताने वाला मिल जाए तो देखिए इस टाइप से कितना सिंपल तरीके से हमने इनको बना करके रेडी कर लिया है। और जैसे आप जानते हैं कि बिल्कुल सॉफ्ट, बिल्कुल मुलायम, ये बच्चे के लिए एकदम कंफर्टेबल रहेंगे, तो आप भी ज़रूर से बनाइएगा। और हाँ, वीडियो अगर आपको थोड़ी भी पसंद आई है, थोड़ी भी यूज़फुल लगी है, तो आप लाइक तो कर ही देंगे, साथ में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर भी कर दीजिए ताकि वो भी अपने बच्चों को पहना सकें। और हाँ, वीडियो में कमेंट करके ज़रूर से बताइए कि आपको जो पहले वाली वीडियो क्या आपने देखी हैं, जो कि हमने बहुत सारी वीडियोज़ ऑलरेडी चैनल पे ला रखी हैं, तो उनको भी देखिए। और कैसे लगी आपको वीडियो कमेंट करके ज़रूर से बताइए। Thank you for watching and subscribe my channel.